Assalamu alaikum, welcome to my YouTube channel. Today my topic is microscope. आज का हमारा जो टॉपिक है वो है microscope. Microscope define. Microscope is the technical field of using microscope to view object and areas of object that can not be seen with the naked eye. Object they, they are not within the resolution of range of eye. There are three well known as branches of microscope: optical, electron and scanning probe microscope, along with the earning field of X-ray microscope. Microscope lab के लिए एक बुनियादी और ज़रूरी इंस्ट्रूमेंट है। इसके ज़रिए हम ऑर्गन्स को देख सकते हैं जो हम ज़ाहिरी आंख से नहीं देख सकते, मसलन बैक्टीरिया, वायरस, पैरासाइट और प्रोटोजोआ वगैरह। इसमें लेंस भी लगे होते हैं जिनकी मदद से हम किसी भी चीज़ को बड़ा करके देख सकते हैं, इसलिए इसको कम, कंपाउंड light microscope कहते हैं। Microscope के साथ हम किसी भी चीज़ का तफसील के साथ मुताला कर सकते हैं। Microscope के बेहतरीन इस्तेमाल के लिए लैब टेक्नीशियन को इसको चलाने के असूलों के बारे में अच्छी तरह मालूम होना चाहिए। Microscope की मुख्तलिफ़ अक़साम होती हैं। कुछ में आई पीस होते हैं, कुछ दो, कुछ दो आई पीस वाली होती हैं। बाज़ microscope मल्टी हेड होती हैं। Microscope के तीन अहम अज्जा होते हैं। इन अज्जा के नाम दर्ज ज़ैल हैं: फुट पीस, बॉडी और आई पीस। फुट पीस ये microscope की बुनियाद होती है जिसके ऊपर बॉडी और आई पीस लगे होते हैं और ये इनको सहारा देती है। रोशनी का ज़रिया अमूमन फुट पीस के अंदर लगा होता है। कुछ पुरानी microscope के अंदर light microscope की बजाय mirror लगा होता है। वो mirror कन्वेक्स और कनकेव होता है। Microscope की बॉडी फुट पीस के ऊपर लगी होती है। इस पर एक कंडेंसर, सबस्टेज, स्टेज और नोज पीस लगा होता है। सबस्टेज मुख्तलिफ लेंसेज और डायाफ्राम पर मुश्तमिल होता है। कंडेंसर को ऊपर नीचे हरकत देकर हम लाइट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। स्टेज के ऊपर क्लिप लगा होता है जिनकी मदद से हम स्पेसिमेन को काबू करके इनका मुशाहिदा कर सकते हैं। कुछ स्टेज फिक्स होते हैं और कुछ हरकत करने वाली होती हैं, मगर आजकल ज़्यादातर microscope के अंदर हरकत करने वाली स्टेज लगाई जाती हैं। नोज पीस बॉडी का एक हिस्सा होता है जिसके ऊपर किसी भी चीज़ को बड़ा करके देखने के लिए ऑब्जेक्टिव लगे होते हैं और हर ऑब्जेक्टिव के अंदर लेंस का एक सिस्टम लगा होता है। Microscope के अंदर किसी भी चीज़ का मुआयना करने के लिए आई पीस का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे microscope जिनके अंदर आई पीस होता है उसे हम मोनोकुलर microscope कहते हैं और ऐसे microscope जिनके अंदर आई पीस लगे होते हैं इनको हम बाइनोकुलर कहते हैं। आई पीस के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के लेंस लगे होते हैं जो किसी भी चीज़ का बड़ा करके दिखाते हैं। आई पीस एक ट्यूब पर मुश्तमिल होता है और दोनों साइडों पर लेंस लगे होते हैं। इस लेंस के ऊपर पड़ने वाली रोशनी को प्रिज्म के ज़रिए डिवाइड किया जाता है। दोनों आई पीस को अपनी आंखों के मुताबिक एडजस्ट करके किसी भी चीज़ का आसानी से मुताला किया जाता है। Essential of image information in a light microscope. Roshni energy की एक शक्ल है जो लहरों की शक्ल में सफ़र करती है। वेवलेंथ और दो मुख्तलिफ पॉइंट के दरमियान फासले का नाम है। हमें नज़र आने वाली रोशनी से मुख्तलिफ रंगों पर मुश्तमिल होती है, इसे लैम्डा कहते हैं। ये मुख्तलिफ रेंज 400 से साढ़े सात सौ नैनोमीटर पर मुश्तमिल होती है। फ्रीक्वेंसी से मुराद एक मिनट में होने वाली तब्दीली है।
लेंस एक ऑप्टिकल शफाफ गिलास पर मुश्तमिल होता है। लेंस दो इकसाम के होते हैं, convex lens और दूसरा जो है concave lens. How to operate a compound light microscope. Microscope को एक हमवार सतह पर रखें जहां पर वाइब्रेट ना हो। पावर केबल और इसका स्विच ढीला नहीं होना चाहिए और ना ही स्पार्किंग होनी चाहिए। microscope को इतनी ऊंचाई पर रखें कि आपकी कमर जो है ना वो सीधी होनी चाहिए। स्पेसिमेन को इस तरह से रखें कि वो पी आई पीस में नज़र आना चाहिए। microscope को ऑन करें और इसके एक से दो मिनट चलने दें ताकि बल्ब के फिलामेंट गर्म हो सकें और इसके बाद बल्ब की शिद्दत को सेट करें। स्पेसिमन को स्टेज के ऊपर रखें और 10 की पावर की फोकस पर रखें। डायफ्राम को क्लोज करें और कंसीडर के ऊपर की तरफ हरकत दें। इसके बाद डायफ्राम को नीचे की तरफ हरकत दें। स्पेसिमन नज़र आने लगे तो इसे रोक दें। अब दोबारा स्पेसिमन को फोकस करें। इसके बाद डायफ्राम को स्पेसिमन के बाद सेट करें और जिस एरिया का मुआयना करना हो उसे फोकस करें। इसके बाद बाजू को हमवार सतह के ऊपर आराम से रखें। वक्फे वक्फे से विंडो से देखें और लगातार microscope नहीं करनी चाहिए। Care of microscope. Microscope एक हसास और नर्म नाजुक इंस्ट्रूमेंट है और इसकी बेहतरीन केयर ना सिर्फ इसके काम करने की सलाहियत बढ़ाती है, इसके लाइफ भी बढ़ जाती है। मुंदरजा हिदायत पर अमल करके हम microscope की लाइफ को बढ़ा सकते हैं। microscope को गर्मी की शिद्दत से बचाएं, इसे रोज़ाना साफ़ करें और जब microscope इस्तेमाल ना करना हो तो इसे कपड़े के साथ ढांप कर रखें। microscope के ऑब्जेक्टिव को नर्म टिश्यू की मदद से साफ़ करें या टिश्यू को ज़ेलोल के साथ गीला करके साफ़ करें और इस बात का ख्याल रखें कि ज़ेलोल की ज़्यादा मिकदार इस्तेमाल ना की जाए। कभी कभी अल्कोहल के साथ ऑब्जेक्टिव को साफ़ ना करें। आई पीस को ऊपर से गर्दो गुबार की नरम टिश्यू की मदद से साफ़ करें। हमेशा नरम टिश्यू का इस्तेमाल करें। लेंस को नरमी के साथ साफ़ करें। कभी भी लेंस की रगड़ को साफ़ नहीं करना चाहिए। microscope के बाद microscope को आराम से पावर ऑफ कर दें।